परम पूजनिय सरसंग चालक मोहन जी भागवत से विनंती करती हूं कि वे मंच पराए इस सभागर्व में अपने उच्छाह सहीत उपस्थित सभी तरुन बंदुभगीनी उपस्थित नागरिक सज्जन माता भगीनी ऐसा ही भाषन बहुत साल पहले मैंने एक बार दिया था उसका प्रारंभ जिस वाक्य से किया था उसी वाक्य से इस भाषन का भी मैं प्रारंभ करता हूं आपका जोश बहुत प्रेरक है लेकिन मैं यहां होश की बात करने के लिए आया हूं जोश तो आवश्चक है बिना जोश के कोई काम नहीं होता इसलिए तरुनों को कहा जाता है कि तरुन सारे काम करते हैं क्योंकि तरुनाई जोश का दूसरा नाम है जोश तरुनाई का दूसरा नाम है परन्तु जोश को दिशा चाहिए और जोश क्षणिक होता है चाहे जब उसको बुला कर उससे काम करवा लेने का काम होश करता है और इसलिए आज अपने स्वतंद्रता के इस अमुरुत महुत्सों के वर्ष में चोधा अगस्त को हम लोग यहां बैठे हैं कि हमने ये नाम दिया है कि 2046 के हमारी विजन क्या है और हमारी एक्षन क्या हो ठो तो इसमें कोई दोरा आहे नहीं कि उस विजन और एक्षन के लिए ताकत और उठ्षा चाहिए जोश और हिम्मच चाहिए परन्तु उसके साथ साथ उसकी एक दिशा चाहिए और उस दिशा को समझने के लिए होश के साथ विचार करना पड़ता है हमको 2047 में भारत को बढ़ा करना है अब अपने आपको बढ़ा करना है तो भी बहुत सारे परिश्रम करने पड़ते हैं यहां तो पूरा देश खड़ा करना है तो क्या-क्या करना पड़ेगा हमारे सामने वो सारा इतिहास एक नृत्य के द्वारा प्रस्तुत किया गया वो जो कहानी है देश को बढ़ा करने की वो हमेशा खून से पसीने से आशुओं से लिखी जाती है नारे तो उस पर बाद में लगते हैं पता नहीं उस समय नारे लगे की नहीं और इतना तो पता है कि वंदे मातरम के नारे लगे तो अंदमान में जाना पड़ा काले पानी की सजा भुगतने के लिए नुकसान उठाना पड़ता है हम अगर ये संकल पर लेना चाते हैं तो हमको पता है कि इसके पहले पचात्तर वर्षे ही नहीं जब से पहला आक्रमक वायविदिशा की अपनी सहरत लांकर इस देश में कदम रखता गया तब से आज तक इस भारत को भारत रखने के लिए इस भारत को बड़ा होने के भविश्य का आउसर रखने के लिए कितने ही वीरों के बलिजान हुए है लाख लाख पीडिया लगी जब हमने इस संस्कृति को उपजाया और कोटी कोटी सर चड़े तभी इसकी रख्षा संभव उपाई उस बलिदान की त्याग की तैयारी जिनकी है उनके लिए ये विजन ये एक्षन है उनके लिए आज का कारिक्रम है जो ये हिम्मत नहीं करते सोचने की भी उनके लिए कारिक्रम नहीं है जो केवल अपनी सोचते हैं उनके लिए कारिक्रम नहीं है जो चाहते हैं मुझे तोड़ लेना वनमाली देना उस पत पर फरफेक मात्रुभूमी परशीश चड़ाने जिस पर बढ़ते वीरा अनेक ऐसी उमंग जिनके मन में है उनके लिए एक कारिक्रम है हम कोई विचार करना होगा विजन और एक्षन 2047 की इस पर भाशन देना आसान है इस काम को करना है तो बीडा उठाना है कभी रा खड़ा बाजार में लिए लुकाटी हाथ जो घर फुंके आपनों चले हमारे साथ कितने ही लोगों ने अपने घर को फूंक दिया अपने प्राणों की बली दे दी हस्ते हस्ते कोई पश्चात्ता अप नहीं था खुद्राम भोश जब पासी पर चड़े तो उनकी माताजी थी सारवजनिक फासी होगी माताजी भीड में खड़ी लेकर देख रही थी उसके आखों में स्वाबा भी आसू थे कि खुद्राम भोश के मन में क्या विचार है कभी वरनन करता है खुद्राम भोश कहते माता रो मत अभी जाकर आता हूं काम अधुरा है नौ मेने के बाद फिर तुम्हारे ही उदर से जन्म लूँगा और इस काम को पुरा करने के लिए फिर जिवन कपाऊंगा ये जोश चाहिए जो होश से निकलता है पहली तो बात है हमारे एक्षेन के पहले हमारा गोल उस गोल तक जाने की पक्की संकल पशक्ति ये काम हमको करना ही है तेरा वईभव अमर रहे मा हम द्यनिचार रहे न रहे ये अपने जीवन का मंत्र बना लेंगे तो विजन और एक्षन दोनों सपष्ट हो जाएगा भारत को अमको बड़ा करना ये नि क्या बड़ा करना है कई बार लोग कहते हैं भारत को बड़ा करना है देखो अमरीगा में कैसा है भारत को बड़ा करना है देखो चाइना कहां तक पहुँचा भारत को महाशक्ति बनाना है भारत को भारत के नाते बड़ा बनाना है अमरीका ने क्या किया अमरीका बड़ा तो बना है बलाध्य है, संपन्न है, ज्ञान विज्ञान के क्षित्र में आगे है लेकिन सारी दुनिया पर अपनी व्यवस्था लादने का डंडा चलाता है क्योंकि अपनी छोटी सी जनसंख्या के लिए उसको बहुत सारे सौसाधन चाहिए चीन भी बड़ा बना है, आगे गया है लेकिन अपने सामर्थ्य का उप्योग अन्य देशों के टुकडे अलग करके अपने सामरज्य का विस्तार करने के लिए करता है क्या भारत को ऐसा बनना है? यह भारत नहीं है भारत एक स्वभाव है भारत ने जाना है, इतिहास ने जब आखे खोली तब उसको ज्ञान संपन्न भारत मिला वो ज्ञान क्या था? वो ज्ञान है संपूर्ण अस्तित्व की एकता का ज्ञान अधूरे ज्ञान में आज भी दुनिया भटक रही है बहुत प्रकती हुई है, बहुत सुविधाय मिली है, बहुत सारा भहुतिक ज्ञान का विस्तार हुआ है परन्तु आज भी कोरोना जैसी बीमारी सारे विश्व को दो साल के लिए पंगु बना देती है और उस महा आपदा में सबसे आगे कौन रहता है? सबसे ठीक कौन रहता है? भारत रहता है क्यों रहता है? क्योंकि अधूरी दृष्टी जो प्रचलीत है उसके पास जोडने वाले तत्व का ज्यान नहीं भारत के प्राचीन पूर्व जोने वो ज्यान प्राप्त किया उन्होंने ये जाना जो आज का प्रगत्व इज्यान कहता है सारा विश्व एक से निप्या है और येक के कारण हम अब का संबन्धे है हम दिखते अलग अलग है बरते अलग अलग है खाते-पीते अलग अलग है पूजा अलग अलग करते हैं सब प्रकार की बाते अलग अलग है सुरुष्टी में भी विधरंगर रूप है परन्तु ये सारे एक स्तर तक भासमान रेते हैं वास्तविक्ता absolute reality क्या है unity of the existence उसको देखते हुए सारा व्यवार करना चाहिए तो भावतिक जीवन भी सुखी होगा और मुर्त्यों को लांकर हम लोग अमर हो जाएंगे ये अगर मुझे पता है और मैं मानता हूँ इस विश्व की एकता को तो सारे विश्व को ये ज्ञान देने के लिए मेरा जन्म है इसके प्रकाश में ये जीवन विद्या देने के लिए मेरा जन्म है एतदेश प्रसुतस्य शकाशा अधगर जन्मनात स्वम स्वम चरित्रम शिक्षेरन प्रतिव्याम सर्वबानवा और इसलिए आज भी सुरुष्टी की इन विविधताओं को आपस के कलह में न उल्जाते हुए सबको साथ लेकर कैसे चलना सबको साथ लेकर आगे कैसे बढ़ना इसको अगर दुनिया को किसी से सीखना है तो दुनिया कहती कि हम इसको भारत से सीखे डाइवर्सिटी का मैनेजमेंट कैसा करता है भारत से सीखे परियावरण और विकास साथ हमें कैसे चल सकते है विकसित भारत की जो अवस्थाती उसको देखिए काल सुसंगत उसका रूप खड़ा करना पड़ेगा लेकिन उसको देखिए सब प्रकार की परसपर विरोधी दुविधाओं से दुनिया भरिये दुनिया का यही स्वरूप है उसमें द्वईत है लेकिन अद्वईत की भूमी पर पक्का खड़ा रहकर द्वईत की दुविधा को ठीक से चलाना managing the diversity, managing the dualities यह कहां से आएगा भारत से आएगा उसको देने वाला भारत हमको खड़ा करना है भारत का वो रूप है भारत का वो अर्थ है भारत का वो भाव है अपने सम्विधान की प्रस्ता वना में अपने सम्मिधान के मारगदशक तत्वों में और अपने सम्मिधान में नागरिक अधिकारों के साथ नागरिक कर्तव या स्पष्ट तया उल्ले किते इस बात के पीछे भारत का ही वो स्ववाव है या अज की बात नहीं है भारत कोई दुनिया के पटल पर आज जन्मा हुआ देश नही है अंग्रेजों ने जिसको एक किया ऐसा देश नहीं है अक्रमको के कारण जिसमें एकता आई ऐसा देश नहीं है सारे विश्व की अंतरनी तेकता को जिसने पहचाना और अपने देश की सारी विविदता को उस एक धागे में पिरोकर जिसने एक विश्व गुरु राष्ट का निर्मान किया जो 3,000 साल तक सतत सब्रकार की वैभो संपन्नता के शिकर पर सब्रकार के पराक्रम के ऊंचे शिकर को छूता हुआ ज्यान देकर सारी दुनिया को समूर्ध बनाने वाला किसी को न मिटाने वाला किसी को न बदलने वाला ऐसा भारत रहा वो प्राचिन भारत आज नवे कलेवर में 15 आगस्ट 1947 के बाद खड़ा हुआ है उसका विचार करना चाहिए और उसका विचार करने के लिए हमको पता चाहिए अभी कहा गया नेरेट्व जो अभी आगया आपके सामने रित्या में कि आज की इतियासकार अपने सभ्यता को केवल 2400 साल पुराना मानते ये आज की इतियासकार नहीं ये कल के इतियासकार है अगर कोई ज्ञानी है इतियासका या किसी भी शास्त्र का भी ज्ञान का उसको up-to-date होना पड़ता है और up-to-date knowledge क्या है राखी गड़ी के उतकनन से बाहर आया है कि कम से कम 9000 साल पुरानी जिसको सिंदू सरस्वती सब्यता कहते है वो उत्तरदक्षन पूरम पश्चिम पूरी भारत पे आपी सब्यता थी और इसा पूर्व नव हजार साल कम से कम पुरानी है हमको यह सीखना पड़ेगा अभी यह ज्यान है लेकिन हमारे सामने नहीं हमारे पाठ्थे पुस्टकों में नहीं अंग्रेजों ने जो यहाँ परंपरा डाली उसमें धो गया है यह स्मरण हमको उसको याद करना पड़ेगा उसके लिए ढुणना पड़ेगा पठ्थ करम बदलेगा फिर पुस्टकों में आएगा फिर हम पड़ेगे रुकने की पुरसत नहीं है शीगरा ती शीगर भारत को बड़ा करना है हमको यह प्राप्त करना पड़ेगा यह उपलब्द है खोजेंगे तो मिलेगा खोजना पड़ेगा भारत की वास्तविक्ता को हमको जानना पड़ेगा इतना बड़ा भूगोल था भारत का छोटा क्यों हो गया संस्कृत का व्याकरन जिस जगह पर जन्मा वो जगह आज भारत में क्यों नहीं है है नहीं है उसके पिछे किसकी रंजिश है क्या है वो बात छोड़ दो लेकिन कारणों को समझना पड़ेगा हम इस भारत को भूल गए हम इस अपने अंतरनीत एकता के सुत्र को भूल गए विदेशों के आकरमत तो बाद में चड़कर आए पहले तो हमने ही अपनों को बुला दिया हमने ही जातपात की दीवारे खड़ी कर दी जो व्यवस्थाएं थी उनको हमने दरिया जो चोड़िक हाईया बना दिया जो हमको दूर रखती है और अध्यानवस उसी को धर्म मान कर चलते रहे धर्मक के नाम पर कितना बड़ा धर्म हुआ शास्त्र में नहीं है महापुर्शों के उपदेश में नहीं है हमारे जो आत्मविस्मृति के कारण छोटे अहंकार बड़े हुए उसके कारण यह हुआ उन छोटे अहंकारों को हवा देकर हमको आपस में लड़ाने की साजी से बाद में विदेशी होने की और स्वतंद्र भारत में आज भी चलती है वो समझ में आना चाहिए उससे सावधान होना चाहिए इसलिए उस भारत को जानना पड़ेगा जो विश्वगुरु था जो तपस्वी था त्यागी था परमवईभा संपन्न होने के बाद भी सारी दुनिया को खिलाता था परमबल संपन्न होने के बाद भी किसी को पीडा न देती हुए दुर्बलों की रक्षा करता था यह हमारा इतिहास है उसको जानना पड़ेगा जो इतिहास हमको कहता है कि तुमारे पुर्वजोनों कोई धनगवरो प्राप्त नहीं किया उनको सिकंदर से लेकर तो अभी तक अपने देश की सीमाओं का उल्लंगन करने वालों के साथ जो कड़ा संगर्श हमने किया है और पक पक पर विजय पाई है कभी लड़ाई या हारे होंगे युद्ध कभी नहीं आ रहा है यह जो हमारा इतिहास है संगर्श का वो बताना पड़ेगा कितने ही आगात हमने जहले है कितनी ही परिस्तितिया जहली है हम चलते आए हम रुत पीकर दुनिया मरती लो अमर हुआ मैविश पीकर ऐसा मृत्युन जय हमारा इतिहास है वो हमको सुनना पड़ेगा वो हमको समजना पड़ेगा उसको बताना पड़ेगा हम अमृतत्व के पुत्र है वो हमारा भारत है उस भारत के सत्य को जानना समझना ये पहली आवश्चक दूसरी आवश्चक चर्त है पहली मैंने बताई इस रास्ते पर कदम बढ़ाना है तो अपना विचार छोड़कर सर्वस्वत्याक की तैयारी रखते हुए चलना पड़ेगा ये स्वतंत्रता मिली हमको ऐसे ही नहीं मिली कितने बलिदान हुए सप्रकार के परिश्रम हुए रणांगण में बलिदान हुए शान्तता में सत्यागर भी हुए लोगों ने तरह तरह से अपने जीवन लगाए किसी ने अपने आपको फासी पर चड़ा दिया आस्ते आस्ते किसी ने विद्ञान के अनुसंधान में अपने आपको इसलिए लगाया कि इस क्षित्र में भी भारस का नाम बड़ा होना है जगदीश चंद्र बसू क्यों रि सनातन तत्वज्ञान के आधार पर चराचर अगर चैतन्यम है तो वनस्पतियों को भी प्राण है उनसे भी बात की जा सकती है हर्श शोक की सम्मेदना वहां भी अनुभूती में लाई जा सकती है यह उनका सोशोदन है बग कठिन परिस्थिती में अपनी लेवरेटरी क्यो नहीं चला है वो कोई किसी को केमिकल्स का व्यापार करना था इसलिए नहीं चला इसक्षित्र में भी भारत को आगे जाना है अपनी बनाई हुई सबसे अच्छी तिजोरी केवल मैं भारतीय हूँ इसलिए नकारी गई गोरा आदमी उसने अपने आदमी को आगे बढ़ाया ताला मैंने बनाया वो दुद्कार दिया वो सबसे अच्छा था भारतीयों का मान व्यापार में भी आगे बढ़े इसलिए ताटा उद्जोग की सुरिजना हुई और ताटा उद्जोग उदर स्थापन हुआ उसका कारण विवेकाननद है जम्षेक जी ताता से उनकी जहाज पर चर्चा हुई ताटा ने व्यापार किया और इंस्टिटूट अब साइंस भी खोली इसकी पीछे विवेकाननद की प जुरू की थी अंग्रेजों ने अपने शडियंत्रों के द्वारा उसको डुबा दिया बात अलगे हैं लेकिन यह क्यों किया उन्होंने जहाज रानी के क्षेत्र में बाहरत आ गया है कि कितने ही प्रकार से लोगों ने जीवन जिया है जो जो कुछ करता था कर सकता था किसी को पहाड उठाने का सामर्थ था उसने पहाड उठा लिया किसी को रेती के छोटे छोटे कंड डालने का ही सामर्थ था उसने पूरी ताकत से सारी रेत के कंड वही डाले देश की भवन के रेमान इस वृत्ती से आगे बढ़ना ये पहली बात है जान रखिए आज हम उन शहीदों के गीद गाते हैं आज हम उनके नाम आये तो नारे देते तालिया बजाते हैं उनकी ये अपिक्षा नहीं थी उनको ये पता नहीं था अठासो सत्तावन के वीरों को पराजित होते मिट्टी में मिलते गोरे शोजिरों को नष्ट करके स्वयम नष्ट होने वाले जहासी की रानी को ये पता नहीं था कि एक दिन भारत स्वतंत्र होगा और उस स्वतंत्र ताकि नाहिकाओं में मैं एक हूं आज वो ग्लैमर दिखता है इन जीवनों की वो जो दीपती है वो आज हम देख पाते हैं उस समय उनको उपेक्षा मिली थी उस समय उनको साहता नहीं मिली थी उस समय कितनों को अकेला मिरना पड़ा कितने बरबाद हो गए नाम जो जानते हैं हम उससे कम से कम पचास गुना अधिक नाम जिनको हम नहीं जानते ऐसे लोग है अधन्यात करांतिक आरुकों के सुदूर जंगलों में किसी को पता न चले ऐसे अंतिय समस्कार करने पड़े इस जीवन को हस्ते हस्ते वरण करनी की हिम्मत जिनकी है वो यह कर सकते हैं और हिम्मत के साथ जानकारी चाहिए भारत क्या है भारत संपूर्ण विश्व को सबको जोडने का मंत्र देने वाला भारत है भारत सारे विश्व को अहिउसा सिखाता है उसी समय विश्व की सारी हिउसा का दमन करने का बाहुबल अपने बाहुबल में रखता है वो क्षमा कर सकता है वो सजा भी दे सकता है इस प्रकार का सामर्थ है उसके पास शक्ति है लेकिन ओ शक्ति को धारण कर सकता है तब ही उसके पास है गंगा उतरी भारत में शिवुजी के मस्तक पर क्योंकि अन्य कोई धारण करने वाला नहीं था विश्व की शक्तियों को धारण करके देशोंने क्या-क्या अत्याचार किये आदोनी की तिहास में हम देख सकते है शक्ति का अउतरन जर्मनी में हुआ हिटलर पैदा हुआ शक्ति का अउतरन अमरीका में हुआ हिरोश्मा नागासा की बीचिराग हो गया शक्ति का अउतरन चीन में थोड़ा हो गया तो दुनिया में क्या क्या हो रहा हैं देख ले भारत को शक्ति मिली भारत ने क्या किया भारत ने उस शक्ति का उप्योग विश्व के लिए विश्पी कर विश्व को बचाने का काम करने में किया भारत अहिवसा का पुजारी है भारत दुर्बलता का पुजारी नहीं है भारत शक्ति के आराधना करता है मन में उस अहुसा को धारण करके और हाथ पेरों में उस शक्ति को धारण करके हमको इस पत्पर आगे बढ़ना है भारत को जानकर चलना है और सोचना है कि क्या करना है पहली बात है भारत को बड़ा बनाना है तो भारत का स्वभाव अपना स्वभाव होना चाहिए पंत जाती प्रांत भाशा आदी के आधार पर एक-एक मनुष्य को बाट बाट कर देखना जो अलग दिखते है वो एक हो ही नहीं सकते ऐसा बान कर चलना ये भारत नहीं है भारत मानता है एक होने के लिए एकसा होने की जरुरत नहीं एक होना तो मन की बात है मन की एकता होती है समरसता होती है उसके बलबूते प्रकृती ने जितने भेद रखे उतने भेदों को साथ चलाओ बाकी और कोई भेद मानने की या तैयार करने की जरूरत नहीं भारत के अवनती के काल में कई प्रकार की विकृतिया इसी आई है, अपने मन को पहले उससे मुक्त करना करके चलना पड़ेगा, उन भेदों के आधार पर स्वार्थ की मांगे उठती है, उन भेदों को भढ़का कर स्वार्थ की लालच देकर कई प्रकार की गतिविदिया चल पूर्ण विश्व की एकता मानता है वैसे ही विश्व की हर छोटी बड़ी विविधता को मान्यता देता है, स्विकार करता है, उसका स्वागत करता है. तो छोटी विविदताएं हैं, हमारी अपनी भाषा है, हमारा अपना प्रांत है, प्रांत में हमारो उपप्रांत है, हमारी अपनी पूजा पंथस अंपरदाए है, यह सब हमको प्यारा है, प्यारा होना चाहिए, हमारे घर परिवार का एक एक सदस्या, हमको प्यारा होना चा सब कुछ हमारे प्यारे होते हैं तो संपूर्ण विश्वा पर प्रेम करनी की हमारे इक्षमता रहती है परन्तु इन छोटी पहचानों को लांग कर उसके आगे जाकर व्यापक दृष्टी से विचार करने का मन भी चाहिए इन सब बातों को लेकर भी हमको भारत होना पड़ेगा भारत को बढ़ा करना है ना तो भारत के सब जातिक लोग मेरे अपने भारत की सब भाषा है मेरी अपनी भाषा है भारत की राष्टर भाषा कुन सी भारत की सारी भाषा है राष्टर भाषा है आपस में बात करने के लिए कोई एक भारती भाषा हम चुन लेंगे पूरा भारत उसके जल जंगल जमीन जानवर सहित मेरा अपना है हो सकता है आज कोई मेरे पास नहीं है कल मेरे पास आजाएगा इस अपनत्व के भरों से आजाएगा उस अपनत्व को किसी शक्ति के संबल की आवज शक्ता है तो वो शक्ति मेरे पास है अखंड भारत की बात करते तो डरने की क्या बात है लोग डर जाते हैं कब होगा डर ना छोड़ देंगे तब होगा भाई जो था वो होने में क्या दिक्त है होगा परन्तु हमको उस भारत को बनकर सपना देखना पड़ेगा अगर हम भारत की दुष्टी से विचार नहीं करते तो दस हजार साल से भारत में खेती चली जमिन नहीं बिगड़ी भारत की जमिन कब से बिगड़ी जब से हमने अनुभाव सिद्धा अपना खेती का तंत्र छोड़कर अधिक और शीगर उत्पात की लालच में रासायनिक ख अगड़े में गिर गई हम भी अंध होकर अपने स्वरूप को भूल कर अपने स्मर्ण को खोकर अपने आप पर के विश्वास को खोकर विदेशों के अंधानुकरण में चले गए आज की समस्याओं में आधे से जादा समस्या है उस अंधानुकरण के कारण है हम अपने भारत में अपने कारेक्टरम के शिर्षक में अपनी भाषा का इस्तिमाल नहीं कर सकते हम जब तक विजन और एक्षन नहीं कहते तब तक हमारा आकर्षन नहीं बनता विशे के साथ ऐसा है क्या हम को इस बात को बदलना पड़ेगा बाते करवी लगेगी आपको अप्रिय लगेगी लेकिन यह सत्य है इससे मुख मोड के काम नहीं चलेगा इस सत्य को स्विकार करके हमको भारत बनना पड़ेगा भारत की भाषा भारत की भूशा भारत का इतिहास भारत का भुगोल भारत के जंगल भारत के जानवर पशु पक एकात्मता का उस भाव का मूर्तिमंत उधारन मेरा जीवन होना चाहिए फिर बात आती है कि हम करने चले जाए उसके पहले हम इस देश की भक्ति को अपने दैनन्दिन जीवन की प्रतिकृति में उतारे कैसे उतारना भगिनी निवेदिता कहती है कि स्वतंत्र देश में देश भक्ति का रूप होता है नागरिक अनुशासन अंगरी जी में वो लिखती थी सिविक डिसिप्लिन ऐसा उन्होंने उलिख किया है हमको इस अनुशासन की बहुत आवश्यक्ता है बई जिस देश के धर्म के चार पहरों में एक है शुचिता अंतरबा या स्वच्छता वहाँ स्वच्छता के अभियान चलाने पड़ते हैं और अभियान चलाने के बाद भी अभी भी रास्ते के दोनों कई जगह कचरों के दर्शन होते हैं तुम बाते करेंगे बड़े भारत की और छोटी बाते ऐसी ही छोड़ देंगे तो ऐसे चलेगा धर्मपरान भारत की बात करेंगे सत्य जिसका धर्म है करुणा जिसका अंग है शुचिता अंग है और तपस्या अंग है आम ऐसी अस्वच्छता देखेंगे क्योंकि उस कचरे को जमा करके योग जगर डालने में ज़्यादा परिश्रम लगता है फेग दिया बाजू में तो एक ना एक दिन कार्पोरेशन उठा के लिए जाएगा, इस शॉर्टकोट को लेने वाले तपस्या की बात कैसा कर सकेंगे, हमको अपने जीवन को परिश्रम का जीवन बनाना पड़ेगा, हम तपस्या करेंगे, किसी भी बात को छोटे रास्ते से नहीं चाहेंगे, जो भी चाहिए, पूरी कीमत चुका कर लेंगे, दान में या मुफ्त मिलता है, इसलिए उसके पीछे दवड़ते वे, ऐसा नहीं लेंगे, परिश्रम करेंगे, और अपने आपको अंतरवाय सच्छ रखेंगे, ऐसा जब होता है, तब नागरिक अनुशासन का पालान होता है, हर ब मेरे लिए ठीक है, लेकिन इसका परिणाम आसपास क्या होने वाला है, मेरे गाओ पर क्या होगा, मेरे देश वाजियों पर क्या होगा, मेरे देश के लिए चाहिए कि नहीं चाहिए, इसका विचार करके हर बात को जीना पड़ेगा, आगे चलके यही विचार विस्तारित ह होता है तो फिर देश की नीतिओं में विचारिस्का किया जाता है कि जो भी करना है वो देश के लिए उचित है कि नहीं जो परंपरा से चलता आया है उसमें से देशा नुकूल कितना यूगा-belt कितना है अग और जो बाहर से आया है, बाहर से भी आता है, ज्ञान कोई बपवती नहीं है किसी की, सारे विश्व के ज्ञान में से जो आता है हमारे पास, वो देश के लिए हितकारक है, तो देश के लिए हितकारक बना के लेना, जो स्वदेशी है वो युगानुकूल चाहिए, और जो विदेशी है वो देशानुकूल चाहिए वो बनाने की बुद्धित तब बनती है जब अपने जीवन में इस प्रकार की शुचिता और परिश्रम की आदत रहे कि नागरिक नियमों का पालन समस्याय होती है उसके लिए गुहार लगानी पड़ती है लेकिन बसे इसके हो जलाना अंग्रेजों का जमाने में हमने सव इने सत्यागर किया जो हमारे शत्रु थे हमको गुलाम बनाने वाले थे उनको यहां सत्याग्र नाकपुर में हुआ 1920 वाला 21 वाला तो उस सत्याग्र में डॉक्टर साब ने बचाओ का भाशन दिया लेकिन सत्याग्र का यह था कि बचाओ भी नहीं करना कानुन तोड़ना और कानुन तोड़नी की जो सजा मिलती है लेना ऐसा उस समय हमने किया हमारे अपने स्वतंद्र देश में हमने चुनिवी सरकार जिस किसी पार्टी की जहां पर हो अगर कोई गुहार लगानी है तो हम अपने सारवजनिक संपत्ति को कैसे जलाते हैं हम अपने बात के पीछे लोगों को जमा करने के लिए उनके सामने किसी शत्रू को क्यों खड़ा करते हैं स्वत्मत्रता के पहले हम को गुलान बनाने वाले हमारे सामने शत्रू के नाते खड़े थे शत्रू सामने है तो जोशाता ही है आज कोई शत्रू नहीं है तो जोज दिलाने के लिए हम में से ही हम किसी को शत्रू बना कर लोगों के सामने खड़ा करते हैं आपस की छोटी पहचानों में शत्रू था ऐसा खड़ा करते हैं उनको यह सब आदते छोटनी पड़ेगी नागरिक अनुशासन का पालन इसमें यह भी आता है जो जो अपने देश के हित के लिए आवश्चक है करेंगे हमने बनाई व्यवस्था है हमारे प्रतिनी दियों ने मिलकर दिया सम्मिधान है उसका ठीक से पालन हो वो सम्मिधान इतना हुदार है कि अगर हमको लगता है उसमें कुछ बदलना है तो उसी में व्यवस्था है जिनको करना है वहां का पालन करेंगे लेकिन सम्मिधान जो कुछ है आज की तारिक में जो कानुन बना है जो अनुशासन बना है हम उसका शर्दा पुर्वक पालन करेंगे ऐसा जीवन बनाना पड़ेगा फिर जो भी काम हम करना चाहेंगे उसको इमानदारी से उत् कुरुष्ट करने का सेथा हिगा हम होना चाहिए कि विश्व में उत्कुरुष्ठता की कीमत लगते है गतना ही हमको गुलाम किया गया कितना ही हमको अपमानित किया गया हमारे अपने मन में हमारे पुर्वजों के प्रती हीन भावना भरने का काम हुआ लेकिन यह जो कुचालों का शरियंत्र है बड़ा कुटिल और सर्वत्र विश्मे में जो अजय था वो हमारे संगीत के सामने परास्त हो गया संगीत को वो कम कर सके आज भी भारतिया संगीत का बोल बाला सर्वत्र है क्यों एक उत्कृष्टता के स्तर पर उसको रखा है वहां से नीचे गिरानी का की तज्वीज हो ही नहीं सकती है हमारे योग को फिर से मानना पड़ रहा है सावस्कृत भाशा की उप्युपत्त का क्योंकि यह उत् अपने हर काम को मन लगा कर उत्कृष्ट करना सिखना होगा चोटा काम हो बड़ा काम हो अपने देश में करने का हो वीज़ेश में जाके बताने का हो ऐसा कहते हैं की तिलक जी को उनके पुत्र ने पत्रल का कि आप गणित के विद्वान है इसलिए आप चाँच्छो मुझ आपके बढ़ना चाहिए, लेकिन मुझे गनित में तो बिल्कुल रुची नहीं, आप क्यो ठोप रहो मेरे पर, अगर मुझे जूता सिलाने का कम अच्छा लगता है, तो मुझे वही करने जेना चाहिए, आप यू नहीं करते, तो तिलग जी ने उसको उत्तर दिया, कि तुम्हारे बाद साही है, तुमको जो अच्छा लगता हुए ही करना चाहिए तुमने, तुमको जुता सिलाने का काम है, तुम करो, मेरा कहना इतना ही है, कि जुता सिलना सिखो, तो ऐसा सिखो, कि पुना शहर में लोग कहें, कि अगर जुता सिला कर लेना है, तो तिलग ज के लड़के के पास ही लेना है काम छोटा बड़ा नहीं होता काम छोटा बड़ा हूं अ के प्रत्यक्ष निर्गुण निराकार भगवान को सगुण साकार बना कर अपने हुकम से सामने नचाने वाले संत कितने ही काम करने वाले होते थे कोई कुमार थे कोई नाई थे कोई तो जिनको दुर्भाग्य से अस्पुष्य कहा गया ऐसे थे कोई बाग बगीचे का काम करने वाले थे सब कोई विद्वान दशकरदी प्रामन नहीं थे वो तो बहुत थोड़े थे अपने काम को ठीक करना योगह कर्म सुक उशलम इस संदेश का आचरन करते है तो अपने अपने कर्म योग से भी सर्वोच्च श्रिष्ट तत्व को पाया जा सकता है यह भारत का संदेश है इसलिए उसका आचरन करना जो भी आप कर रहे हो आप इंजिनियर बनना चाहते हो उत्कृष्ट इंजिनियर बनो डॉक्टर बनना चाहते हो उत्कृष्ट डॉक्टर बनो लेकिन कर्म की कुशलता में केवल कर्म उत्कृष्ट करना नहीं होता कुशलता काई करता है जो ऐसे गिता में योगह कर्म सु कौशलम कहा है वैसे तथागत ने कुशलस उपसंपदा ऐसा कहा है कर्म करते है अपना पेट पालने के लिए आजी वी का प्राप्त करने के लिए उपसंपदा के लिए कुशल होनी चाहिए ऐसे ततागत ने भी कहा है तो कुशल शब्द का अर्थ क्या है कुशल शब्द का अर्थ है कि वो करते समय दूसरे किसी की हानी न हो और ये थोड़ा नकारात्म हो जाता न हो उसको सकारात्म जोड़ देंगे दूसरे लोगों का भी उपकार हो वो कुशल कर्म है तो हम उत्कृष्ट डॉक्टर बनेंगे हम उत्कृष्ट डॉक्टर है इसलिए हम जिस बस्ती में रहते है उस बस्ती में स्वास्थ उत्तम हो गया लोगों का हमारे कारण तो हमारी डॉक्टरी का उपयोग है केवल उचा होने से क्या होता है उचा बया तो क्या बया जैसे पेड़ खजूर पथिकन को चाया नहीं फलल आगे आती दूर ऐसी उत्कुष्टता किस काम की अटल जी तो प्रार्थना करते है प्रभो मुझे इतनी उचाई मत देना कि मैं किसी घास के उकते-तिनके से बात न कर सको इतना दुर मत करना कि मैं अपनों से ही दूर हो जाओ हमको उत्कुष्टा होना है और हमको उपकारी होना है उपकार यान्या अहंकार नहीं जिवन का ये मंतर है अपने हां आत्मनों मोक्षार्थम जगध हिताये चाँ, कर्म ऐसा करो, उत्कृष्ट कर्म करो, तो आपके कर्मयोग से ही आप वहां तक जाओगे, लेकिन ये कर्म केवल आत्मनों मोक्षार्थम नहीं होता, आत्मनों मोक्षार्थम जगध हिताये चाँ, एकांत में उसकी साधना, लोक अगर अपना जीवन बनना है तो उस जीवन का जीने वाला मैं हूँ, मुझे ठीक रहना चाहिए, मेरी आदते, मेरा स्वास्त है, मेरा भी आया हूँ, मेरी शिक्षा, उसके लिए समय देना पड़ता है, देना ही चाहिए, अपने परिवार को ठीक रखना पड़ता है, क्योंक परिवार स्वस्थर है, तो हम स्वस्थत आज से सारे काम कर सकते हैं, परिवार की भी चिंता करनी पड़ती है, लेकिन अभी से तीसरी चिंता भी करना सिख लिजिए, रोज मेरे लिए मैं समय देता हूँ, अभी मैं कमा नहीं रहा हूँ, तो मेरे पिता जी, माता जी, कोई मेरे परिवार के लिए भी ऐसा ही होता है होना ही चाहिए परंतु तीसरा समाज है उसके लिए भी रोज मेरा समय और मैं जितना खर्चा कर सकता हूँ इतना पैसा खर्चा होना चाहिए अपने समाज के दुख़दारी द्रय अभाव कष्ट को दूर करने का कोई काम उसमें मैं रोज समय देता हूँ अभी से आदत लगनी चाहिए आज समय और संपत्ति निकालने की आदत लगाएंगे कल अगर जरूरत पड़ती है भारत माता को फिर से प्राणों के बली की तो यकायक नहीं आते समाज का वातावरण देता है यह वातावरण समाज में नित्य चाहिए आकरमन का ताता लगा लेकिन समाज के नित्यसिद्ध शक्ति आईसी थी जितने महंगे उतने वीर दिये जैसा आकरमन था वैसा जबाब देने वाले दिये कैसी लड़ाई सिकंदर पुरस की हुई थी वैसी अनंगपाल और घोरी की नहीं हुई थी वैसी छत्रसाल और और रंगजेब की नहीं हुई थी वैसे शिवाजी महराज की पाश-पाश-पाश्शाओं से नहीं हुई थी राणा प्रताप उसी तरीके से नहीं सब के तरीके लड़ने के अलग-अलग थे लड़ाईया होते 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 सुभाज बाबु की एक तरीके से लड़ाई गांडी जी की दूसरे तरीके से लड़ाई समाज सुधारकों की अपने समाज की कमियों से तीसरे प्रकार की लड़ाई और आत्मविस्मूरुत समाज को सुवका भान देने वाले दैनन्द सुरस्ति, विवेकान अंदर, आश्ट्रियोसों संगे जैसा कारिये इनकी अपने लड़ाई अलग अलग तरीके से, अलग अलग मोर्चो पर अलग अलग परकार से लड़ना पड़ता है उस लड़ाई करने वालों को समाज ने दिया, संकट सामने था, संकट देश के अंदर था, आज सामने कोई नहीं है तो समाज सहो जाता है, आप अप इसके ढगडत जात्पात के ढगडए चलते हैं, भाषाओं के ढगड़े-र चलते हैं, अंदोलग चलते हैं सब चलता है लेकिन कार्गिल जैसा कोई हादसा हो जाए तो तुरंत सारा समाच सब भूलके देश के लिए लग जाता है तो यह तो कोई निए क्रह सकता कि भारत वासियों की क्षमता नहीं भारत वासो के क्षमता है उन्नीस सो सहतालीज के बात एक नहीं पाँच-बाच बार उन्होंने दिखा दिये, इस भारत को स्वतंद्र रखने को, इस भारत को प्रजात आंत्रिक रखने को, इस भारत को सब को समान मान कर चलने वाला भारत, बना कर रखने को, यहां का सामान्य व्यक्ति भी कटिबद्ध है, और समय आता है तो परिश्रम करता है, चुनोती संकट आता है तो परिश्रम करता है यह आज भी है इसलिए किसी प्रकार के निराशा की जुरुरत नहीं बस एक बात के आवज्शकता है कि संकट आता है तो हम तयार रहते हैं हम तयार रहे तो संकट आए गई नहीं सुख में सुमीरन सब करें दुख में करिन को है जो सुख में सुमीरन करें तो दुख काहे को है हम सदै वा तयार है क्योंकि आगे तो जाना ही है संकट हो ना हो चलना तो है रास्ता सीधा है सामने दिख रहा है सपाठ है सब कुछ क्लियर हो गया है कोई बीज में आने वाला न यह होने के बाद भी चल कर तो जाना है ही और इसलिए इस तैयारी की अवश्चक्ता है हम इसको करें और अधिकाधिक लोगों के पास जाकर अपनी मित्रता के अधार पर अपने उदारन के अधार पर उनुको भी इस रास्ते पर हमारा सहयात्री बनाएं संपूर्ण देश विश्व की अशान्ती विश्व के संकट दूर करने के लिए विश्व को रास्ता दिखाने वाला बलशाली एकात्म सामरस्यपूर्ण विश्वगुरु भारत खड़ा करने के काम में जीने मरने की शर्ट लेकर जीने मरने की जिद्द लेकर जुटा है ऐसे अपने समाज को खड़ा करने वाला जो कोई काम है यह कई होगा ऐसा नहीं है मैं संग को जानता हूँ लेकिन और भी लोग है प्रामानिक्ता से निस्वार्थ बुद्धिस यह द्यान में रखी है नहीं तो ठोकर खाएंगे नकली माल से सावधान और असली की पहचान क्या है वहाँ प्रामानिक्ता है वहाँ स्वार्थ यच्किन्चित भी नहीं मुझे कुछ नहीं चाहिए है ऐसे आता है लेकिन वो जितना कहते हैं उससे 40 गुना अधिक अच्छा भारत में करने वाले लोग है व्यक्ति है संगठने संस्ताएं है हम किसी न किसी प्रयास के अंग बने अथवा अपनी प्रतिभासे हम हमारा अपना शुरू के प्रयास लेकिन वृत्त पत्र में नाम छपेगा पहनूंगा स्वागति सुमार छोड़ चलो यक्षुद्र भावना भारत के भावीत तारणहार संगव हम कहते हिंदुराटर के तारणहार ये एक वरत का कंकन बानकर हमको चलना पड़ेगा इसलिए कल के स्वातन्तर जिनके एक दिन पूर्वा आपने मुझे बुलाया है संदेश होकर तो मैं देता नहीं हूँ मैं काम कर रहा हूँ आप भी जानते हैं आप मेंसे भी अनेक लोग काम कर रहे होंगे और बाकी सब लोग काम करने की इच्छा रखते हैं किसी भी मारगे से काम करना शुरू कर जीजिए संकल पली जीए कि हम ढूंडेंगे अपने जीवन को बनाएंगे ऐसा कोई काम ढूंड कर उसका अंग बनकर आजीवन अपने लिए कुछ ना चाहते हुए केवल समाज और देश के लिए काम करेंगे जो भी करेंगे उसके लिए करेंगे फासी जाएंगे देश के लिए घर में बेटके अपना काम करेंगे उत्तम करेंगे उसके लिए पैसा देंगे उसके लिए गीद गाएंगे उसके लिए जो कुछ मेरा जीवन होगा बस भारत के लिए होगा तेरा वईभो अमर रहे मा हम दिन चार रहे न रहे इस प्रकार की भावना लेकर अपने जीवन के शिल्पकार बनने का संकल्प आप लीजिए और कल का स्वातन त्रिजिन मनाईए ये एक अनुरोध मैं आपके सामने रखता हूं और धन्यवाद देता हुआ मेरी चार शक्त सम